स्टार्ट करते हैं स्मॉल हाउस प्लैन 16 फिट बाई 17 फिट हाउस प्लैन है 272 स्कार स्कार फिट कि बिल्ड अप एरिया के अफ़र सिंगल वेज के छोटा सा होस प्लैन रिवियू देखाएंगे इसका जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट है कि सारे तीन लाइक रॉप्या आएगा बिल्डिंग कोस्ट है आगा वर दिंग कोस्टथ के विल्डिंग कोस्ट 3.5 लैक्स आएगा जी फ्लास वहन आप इसको फलक किजिये और यह जो है क्राउन फ्लोर बनाने में ग्राउन फ्लोर बनाने में ख़ड़ जाएगा और ली 3.5 लेक्स तो अगर आपका ज्यादा फ्लोर बनाना है तो उसे सबसे और भी एक्स्टा कोच आ जाएगा तो इसका जो बिलड़ाप एडिया है 16 फीट इस तरफ है और 17 फीट इस तरफ है अधिक है और इसका जो वाल है आउटसाइड का वाल 9 इंच और इंसाइड का वाल 5 इंच है अब इसको टेन इंच प्यपड कर सकते है वाल को और इंपर आएगा टॉयलेट टॉयलेट का वेंटिलेशन इस तरफ छोड़ रहा हूं और इस तरफ भी एक वेंड़ छोड़ देंगे और इस तरफ भी एक वेंड़ छोड़ देंगे और यह पर वाल है मेंडोर है यह पर और यह इंसाइट का वाल फाइव इंच का वाल है कर देंगे यह वेंटेलेशन है और यह विंडो है बेटरूम का यह भी बेटरूम का विंडो है पर किचेन का विंडो आगा है तो इस तरफ 17 फीट है तो इसका मेंडोर इस तरफ रखा है यहीं पर मेंडोर है कि फॉर फीट वाइस सेवन फीट का मेंडोर आएगा उसके बाद यहीं पर राइट साइट में आ जाएगा किचेन किचेन है किचेन का साइज छोटा सा किचेन है फाइफ फीट वान इंच वाइफ नाइन फीट है और एक छोटा सा डाइनिंग हाल है लभी के साथ तो इसके बाद लेंध है टेन फीट वान इंच तो इसके अंदर ही यह टेबल को डाइनिंग टेबल को सेट किया और एप अब आप हैंड वास के लिए डेसिंग बैठा दीजे यह यह अगर यह बीटा सकते हैं और यह टोड़ है कि अधिक बेटरूम है कि एक बेटरूम है तो यह बेटरूम का साइज इस तरह मिल जाएगा नाइन फीट और इस तरह टेन फीट पर हम आर आरे कि पे सिंगल त्यूज्ट है यह बेटरूम के साथ ही अटच कर दिया जाए सिंगेल बेटरूम है इस बी इच कहा होसे तो इसके इसको एटच कर दिया एक टैले टे ए लेक्ट इनकम बात है ठीक है तो यह हो गया टाइलेट तो इस पर कॉलम पोईट करना है कॉलम हम क्या करेंगे कॉलम को के लिए रोड टॉटेट मार्क कर देंगे इसका अंदर आपको नाइन इंच वाइन इंच का कॉलम पोईट करना है ही के आपको नाइन इंच वाइन इंच का कॉलम पोईट करना है तो नमबर आप कॉलम ही पे नाइन नमबर साएगा साइज आएगा नाइन इंच वाई नाइन इंच टेन इंच का वल हागा तो टेन इंच वाई टेन इंच का कॉलम हम वाइट करेंगे चलिए खदम करते हैं दोस्तों वीडियो कहीं पर तेंक्यू